दोस्तों नमस्कार, iTi course यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों आज कंप्लीट आपको Electrical Symbols की ड्राइंग बना के बताएंगे कि हमारे Electrical पे Symbol कैसे बनाए जाते हैं और कंप्लीट आपको नाम और Symbol देखने को मिलेगा। कंप्लीट आप वीडियो देखिए क्योंकि इसमें कंप्लीट आपके 40 Symbol बना के बताए गए हैं। ये चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इसी तरह के आपको Electrical से संबंधित सारी जानकारी हमारे youtube channel पे मिल जाएगा। मैं आपको कंप्लीट Symbol बना के बताऊंगा जो हमारे Electrical थ्योरी और ड्राइंग से संबंधित आते हैं। यदि आप Engineering Drawing की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे प्लेलिस्ट पर जाकर फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर प्लेलिस्ट बनी हुई है ड्राइंग के नाम से, आप वहां पर विजिट कर लीजिए और देख लीजिए कि पिछले साल पेपर कैसे आया था, प्रीवियस ईयर पेपर अपलोड कर दिए गए हैं और उसके ड्राइंग भी बना के बताई गई है। आप भी ऐसे Electrical Symbol की प्रैक्टिस कर लीजिए क्योंकि ऐसे Symbol बार-बार आते हैं। आपको कंप्लीट पॉजिटिव कैसे बनाया जाता है, फिर निगेटिव, एसी का Symbol, डीसी का Symbol, सिंगल फेस एसी हो गया हमारा, थ्री फेस एसी का Symbol 50-60 सप्लाई के लिए, फिर जो थ्री फेस लाइन होती है उसका Symbol, न्यूट्रल लाइन हो गई, न्यूट्रल लाइन को डैश डैश पे अपन लोग दे दिए, फिर अर्थ लाइन भी होती है, अर्थ लाइन जो दी जाती है, फिर अर्थिंग का Symbol हो गया। ग्यारहवां नंबर पे आपको क्रॉस वायर, यानी हमारे जो क्रॉस वायर होते हैं कैसे क्रॉस किया जाता है। कंप्लीट आपको इसी तरह के नेक्स्ट पूरा मिलेगा। आप नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वायर जॉइंट, वायर जॉइंट कैसे होता है, सारा Symbol आप ऐसे Symbol को सीख जाइए क्योंकि ये ड्राइंग में बार-बार पूछे जाते हैं।
पंद्रह नंबर है इंटरमीडिएट स्विच। इंटरमीडिएट स्विच का कनेक्शन, इंटरमीडिएट स्विच का सिंबल आप सीख जाइए। टू वे स्विच चौदह नंबर पे दिया गया था। तेरह नंबर पे सिंगल वे स्विच है। तो ये सारे single way switch, two way switch, intermediate switch. फिर अपना सोलह नंबर आईसीडीपी, आईसीडीपी होता है iron clad double pole switch. फिर सत्रह नंबर है। इसी तरह के आप प्रैक्टिस कर लीजिए और सभी नामों को फुल फॉर्म जान जाइए। आईसीटीपी होता है iron clad triple pole switch सत्रह नंबर पे, और सोलह नंबर पे iron clad double pole switch, और सत्रह नंबर पे है iron clad triple pole switch. उसमें सोलह नंबर में दो पोल की स्विच है, इसमें सत्रह नंबर पे तीन पोल की स्विच बनाई गई है। फिर नेक्स्ट आता है अठारहवां नंबर। आपको अठारहवां नंबर पे DPDT switch, double pole double tapped switch का सिंबल है ये डीपीडीटी स्विच। उन्नीस नंबर पे बताता है फ्यूज। फ्यूज का सिंबल, क्योंकि हर बार फ्यूज हम लोग हर जगह यूज करते हैं, मशीन के प्रोटेक्शन, अपने घरों के प्रोटेक्शन, फ्यूज उसका सिंबल जानना ज़रूरी है। फिर आता है बीस नंबर पे लिंक। लिंक क्या है?
इक्कीस नंबर पे है सॉकेट। सॉकेट टू पिन हो गया, थ्री पिन हो गया, पाँच एम्पियर, सोलह एम्पियर जो जैसे होते हैं। यहाँ पे दोनों सॉकेट का बना दिए, टू पॉइंट और थ्री पॉइंट दोनों का। फिर आता है लैंप का सिंबल। बाईस नंबर पे लैंप सिंबल दिया गया है। लैंप का सिंबल कैसे बनाया जाता है। तेईस नंबर आ गया। तेईस में हम बना देंगे फैन रेगुलेटर। फैन का रेगुलेटर कैसे बनाया जाता है ये तेईस नंबर पे मिल जाएगा आपको। चौबीस नंबर पे कैपेसिटर, वेरिएबल कैपेसिटर और फिक्स कैपेसिटर। फिक्स कैपेसिटर यानी उसकी वैल्यू को घटा बढ़ा नहीं सकते। वेरिएबल कैपेसिटर की जिसकी वैल्यू हम कम ज़्यादा कर सकते हैं आसानी से। फिर वोल्ट मीटर, वोल्टेज को मेजर करने के लिए वोल्ट मीटर दो प्रकार के होते हैं। वोल्ट मीटर एसी और डीसी दोनों सप्लाई के मापने के लिए हम लोग वोल्ट मीटर का बना दिए सिंबल। छब्बीस नंबर पे अमीटर यानी करंट को नापने के लिए अमीटर भी एसी का अलग बना देंगे, डीसी के अलग बना देंगे। उसका नीचे सिंबल दिया रहता है एसी का और डीसी का, एमीटर का। कंप्लीट आप लोग भी जान जाइए। अट्ठाईस नंबर है जनरेटर एसी डीसी। इसी तरह आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिए, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। यदि आप प्रैक्टिस नहीं कर पाओगे तो आपको दिक्कत हो जाएगी ड्राइंग बनाने में। दोस्तों इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।
थ्री फेस ए एल टी यानी अल्टरनेटर का डायग्राम है। तीस नंबर पे हमारा अल्टरनेटर जो एसी बिजली बनाता है उसका सिंबल है थ्री फेस अल्टरनेटर। इकतीस नंबर पे एनर्जी मीटर, जो घरों पे हमारे मीटर लगे होते हैं, के डब्ल्यू एच मीटर भी बोलते हैं, उसी को एनर्जी मीटर बोलते हैं। ओम मीटर हमारा जो बत्तीस नंबर है, बत्तीस नंबर पे ओम मीटर का डायग्राम यानी Symbol बना दिया गया है। और तैंतीस नंबर पे सेल, सेल का Symbol कैसे होता है, जो हम लोग सेल यूज करते रहते हैं तो उसका Symbol जानना ज़रूरी है। फिर इसके बाद थर्टी फोर नंबर, थर्टी फोर पे चोक दिया गया है, जो चोक हम लोग ट्यूब लाइट पे चोक यूज करते हैं उसका Symbol है। नेक्स्ट यानी thirty five power factor meter, thirty five में पावर फैक्टर मीटर का Symbol बनाएंगे, पावर फैक्टर का Symbol बना के कंप्लीट हम लोग कर लेंगे। थर्टी सिक्स में, थर्टी सिक्स का हम लोग डायोड Symbol बना रहे हैं, ये थर्टी सिक्स में डायोड यूज कर लेंगे। फिर इसके बाद थर्टी सिक्स के बाद थर्टी सेवन एरियल, एरियल का Symbol है। और थर्टी एट में फॉल्ट, जब कभी फॉल्ट होता है तो उसका Symbol कंप्लीट इसी तरह के। फिर थर्टी नाइन में स्टार कनेक्शन का, स्टार कनेक्शन का कैसे बनाया जाता है। और फोर्टी में डेल्टा कनेक्शन का, ये फोर्टी नंबर पे जो डेल्टा कनेक्शन कैसे होता है। फिर फोर्टी वन पे हमें ओवरहेड लाइन यानी जो ऊपर ऊपर लाइन जाती है उसका Symbol है। फिर इसके बाद फोर्टी टू में एन ओ और एन सी दो बनाएंगे, फोर्टी टू में एन ओ एन सी। ये मैं आपको बयालीस Symbol बना के बता दिए हैं Electrical से संबंधित, ये आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिए। बयालीस Symbol बहुत इंपॉर्टेंट Symbol हैं।